मैं है स्लाम अदिन खान और आप देख रहे हैं प्रहार टाइम्स कलबा मुम्रा की विधायक जितेंद्र अभाड ने इन्सीपी के जनरल सेक्रेटरी पस से इस्तीफा दे दिया है जितेंद्र अभाड ने कहा है कि मेरे साथ ठाने शहर के जितने भी राष्टवादी कॉंगरेस्ट पार्टी के पदादिकारी है उन्होंने अपने पत से इस्तीफा दे दिया है बता दे कि अवाइड ने अपना इस्तीफा जयंद पाटिल को भेजा है वही जितेंदर अवाइड ने मीडिया से बात करते हुए बताया है कि शरत पवार को इस्तीफा नहीं देना चाहिए था क्योंकि हमारी जिन्दगी शरत पवार के साथ शुरू होती है और शरत पवार के साथ ही खत्म होती है मीडिया से बातचीत करते हुए जितेंदर वाइड ने क्या कहा है आपको सुनादे है मुझे नहीं मालूम उनका नाम चर्चे में है पर लेकिन ऐसी चर्चा मुझे में रखता उसको कोई अर्थ है हमारा क्यां। इत्रेट फोकस्ट है कि शरत पावर जी इस्तिवा नहीं दिने चाहिए अजित अवार जिस करिके से क्लिएас इ समय 노래zy देट है जिस के क्या मुझे कर रहे हैं उस्तिवा के नहीं है अजित पोे कि क्लिके मुझे पता बिन्कुल नहीं हुआ था अगर सलाम अश्वरा होता तो हम यहां बैठके बात नहीं करते हैं और शलत्पवार जी अमेशा कहते कि लोगों की जो जनबावना है अमेशा उसके साथ चलो तो आज मैं उनसे बहुत बिनमरता से बिनन्ति कर रहा हूं कि जनबावना को जानिये मह महाराष्टर में लोगों का क्या कहना है वो जानिये और वो जानते हुए आपने जो बुन का लेनी चाहिए के भाई लोगों की इच्छा है जो होती है उसके खिलाव कभी मत जाओ ऐसा समझाया करते देश जमाने में उनको उनको जो बहुत समझाते थे उसी पर चलना होगा प्रवाष्टर में लोगों का सुनना चाहिए और लोगों का जो कल है उसके साथ नेताओं ने चलना चाहिए नेताओं को बड़े ही उससे नाराजगी हो लेकिन लोगों का जुखा है उसी जुखा के तरफ नेताओं चलना चाहिए तो शरत पावर यह कैसा कर सकते हैं उन्ह हमारी जिंदगी उनके लिए कुछ नहीं नहीं है और यह लड़ाई में विदाउप शर्द प्रवार हम कैसे लड़े हैं किसे लोगों ने आपके साथ रिजाए लेको मैं अकेला हूँ मैं लोग इंद के राजनीती नहीं करता हूं मैं 35 साल से राजनीती करता हूं मैं यह नहीं दिनता हूं कि मेरे पीछे कौन है और मेरे जो भूमिकाली है आज तक वो लोगों ने लिए और बाद में पार्टी में भी तो उन्हों नहीं नहीं के लिए जे लोगों को मुखा लेती हैं उसमें कहा हैं पार्टे में बहुत है लेलो ने लोग हो पर वो जाने नहीं चाहिए